नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Coaching Home 24 पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए बहुत बड़ी अपडेट लेकर आए हैं। देखिए, आपने जैसा कि थंबनेल में देखा होगा कि BSF ने जो है बम्पर भर्ती निकाली है, उसमें एक हज़ार बहत्तर पद जो हैं वो भरे जाएंगे। तो इन सारी जो भर्ती रिक्रूटमेंट होगी जो BSF की होगी, तो उन सभी का जो देखिए आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो इस वीडियो में प्रोवाइड किया जाएगा। और आप ऑनलाइन कैसे आवेदन कर सकते हैं, आपकी एज क्या रहेगी, कौन-कौन से इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जितनी भी डिटेल्स होंगी इसमें सभी जो है कवर की जाएगी। तो देखिए, सीमा सुरक्षा बल ने काफ़ी सुनहरा मौका दिया है, जो कि BSF में नौकरी पाना चाहते हैं तो वो इस जो है में जल्दी से जल्दी आवेदन करें। और देखिए, BSF की ये जो भर्ती होगी, इसकी जो ऑनलाइन डेट होगी कब से शुरू होगी और इसकी अंतिम डेट क्या है, इसकी फ़ीस स्ट्रक्चर क्या रहेगा और इसमें कौन-कौन से पद में कितनी वैकेंसीज़ हैं, क्वालिफिकेशन क्या है, सभी इसमें डिटेल से आपको बताया जाएगा ताकि आपको जो है इसमें भरने के लिए कोई भी आपको दिक्कत ना आए। और साथ में जो आपको देखिए इसकी पीईटी की डेट भी बताई जाएगी और फाइनल मेडिकल एग्जामिनेशन की डेट भी बताई जाएगी और इसका सिलेक्शन प्रोसेस कैसा रहेगा, सभी इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। तो <clears throat> तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। देखिए, ऑफिशियल जो इसका नोटिफिकेशन है वो यहाँ से आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है BSF की तरफ से वो आपके सामने देखिए रखा गया है। और इसमें जो वैकेंसी है, देखिए कम्युनिकेशन, BSF कम्युनिकेशन की जो वैकेंसी है इसमें वो जो है निकाली गई है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए एक एक करके आप यहाँ से जो है एडवर्टाइजमेंट देख सकते हैं और इसका लिंक भी आपको हम जो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे। तो देखिए, उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ से कि जो रेडियो ऑपरेटर की पोस्ट है, यहाँ से आप देख सकते हैं कि हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर की पोस्ट है और हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक की, जो कि BSF में निकली है कम्युनिकेशन सेटअप के लिए। ठीक है, तो उसके बाद देखिए कंट्री न्यूज़पेपर थर्टीन मई 2019। ठीक है, तो उसके बाद आगे देखिए ये तो कुछ काम का नहीं है, उसके आगे हम आपको बताएंगे जो इसका मेन मेन होगा ताकि आपको जो है समय बर्बाद ना हो यहाँ से। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए ये आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ से जो है ऑफिशियल इसका प्रॉपर जो है नोटिफिकेशन शुरू होता है। इसमें आप देख सकते हैं कि जो ओनली एप्लीकेशन ऑन, ठीक है, ऑनलाइन एप्लीकेशन ही होंगे इसके जो है, आप इसका ऑफलाइन आवेदन नहीं कर सकते हैं, जो फॉर्म होंगे वो ऑनलाइन ही भरे जाएंगे। ठीक है, तो देखिए इसमें एक और ख़ास बात यह है कि जो इसमें मेल और फीमेल जो हैं वो दोनों ही इस फॉर्म को भर सकते हैं। देखिए कई जो हैं इसमें डाउट रहेगा कि इसमें मेल और फीमेल, देखिए दोनों इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर आपकी योग्यता है इसमें तो आप इसमें जो है आवेदन कर सकते हैं। और ये पोस्ट जो है वो है हेड कांस्टेबल की और रेडियो ऑपरेटर की है। और फ्रेंड्स इसमें वैकेंसी भी इस बार काफ़ी अच्छी है, तो ये आपके सभी के लिए जो है एक काफ़ी सुनहरा मौका है।
ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए उसके बाद यहाँ से देख सकते हैं कि ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से ये फॉर्म जो है भरने शुरू होंगे, तो वो होंगे 14 मई 2019 को, यानी 14 पाँच 2019 से ये जो है शुरू हो जाएंगे सुबह 12 बजे से, ठीक है। तो उसके बाद ये जो लास्ट डेट है, देखिए लास्ट डेट यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट डेट रहेगी 12 छः 2019, यानी 12 जून 2019 जो है इसकी अंतिम तिथि रहेगी इसको अप्लाई करने के लिए। तो फ्रेंड्स ये जो डेट है आप ध्यान रखिएगा। और फ्रेंड्स इससे रिलेटेड देखिए आपको सिलेबस, प्रीवियस ईयर का पेपर, जितने भी इसकी पुरानी कट ऑफ, सब कुछ हमारे चैनल पर आपको अब से प्रोवाइड किया जाएगा। और जब तक ये जो है रिक्रूटमेंट पूरी नहीं होती है तो आपको सारे के सारे अपडेट इस वीडियो में प्रोवाइड किए जाएंगे, हमारे चैनल पर प्रोवाइड किए जाएंगे और आपको बिल्कुल सटीक जानकारी दी जाएगी। तो इसीलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो फ्रेंड्स उसके बाद बात करते हैं कि यहाँ पे पे स्केल क्या रहेगा। तो देखिए यहाँ पे जो पे स्केल है वो है, ये देखिए लेवल 4 है, तो यहाँ से पे स्केल जो है सेवन्थ पे कमीशन के अनुसार तो यहाँ से है 25,000 से लेकर 81,000 तक, ठीक है। और ये आप यहाँ से देख सकते हैं आराम से, ताकि आपका समय बर्बाद ना हो। तो इसका हम जो है आपको पीडीएफ जो है लिंक में डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा देंगे। तो देखिए उसके बाद आप यहाँ से देख सकते हैं वैकेंसी। देखिए हमने आपको बताया कि वैकेंसी इसमें जो है काफ़ी अच्छी है, ठीक है। और देखिए ईएसएम जो 10% है वो भी इसमें लगेगा, ठीक है। 70% जो कोटा है डायरेक्ट एंट्री के लिए वो भी यहाँ पे होगा। तो ये काफ़ी देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं। पहले तो देखिए हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर की, उसमें जो जनरल की वैकेंसी है, ठीक है, वो है 20। ईएसएम की जो 10% की जो वैकेंसी है वो है 20। और उसके बाद अगर बात करें सीए की वो है 5%, वो है 10। और उसके बाद जो रिमेनिंग वैकेंसी रहती है जनरल की वो रहती है 172, यानी जो अनरिजर्व हैं, ठीक है। और जो डिपार्टमेंटल है उसके बाद देखिए यहाँ से जो जनरल में डिपार्टमेंटल है, जो डिपार्ट डिपार्टमेंट से इसके लिए अप्लाई करेंगे तो वो उनके लिए वैकेंसी है 67। यहाँ से आप देख सकते हैं उनके लिए वैकेंसी यहाँ से कितनी है 67। और इसी प्रकार से ईडब्ल्यूएस है जो उसके लिए 2 है और एक 20, और जो डिपार्टमेंटल के लिए है वो है 8, ठीक है। तो इसी प्रकार से ओबीसी के लिए यहाँ पे कोई भी वैकेंसी नहीं है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं ये काफ़ी आश्चर्यचकित बात है कि यहाँ पे ओबीसी के लिए जो है कोई भी इसमें वैकेंसी नहीं है हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर में, और एससी के लिए भी कोई नहीं है और जो है एसटी के लिए भी कोई वैकेंसी नहीं है। तो इसमें अगर टोटल वैकेंसी की बात करें, अगर आप यहाँ से देखें, अगर हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर की बात करें तो यहाँ पे जो टोटल वैकेंसी है वो है 300 वैकेंसी, ठीक है, 300 वैकेंसी है। और उसके बाद करें बात करें हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक की, ठीक है, तो उसमें आप यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे ओबीसी की आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है, और उसके बाद एससी की भी देख सकते हैं और एसटी की भी देख सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद देखिए जनरल की यहाँ से जो टोटल वैकेंसी है जो अनरिजर्व्ड है वो है 223, दो सौ तेईस, ई डब्ल्यू एस की थर्टी फाइव है, ओ बी सी की नाइन्टी सिक्स है और एस एस सी की नाइन्टी थ्री है और एस टी की है फोर्टी सिक्स। तो इसी प्रकार से अगर टोटल बात करें, अगर ये कितना होता है ग्रैंड टोटल, अगर ये जो है जो head constable radio motor mechanic की है तो उसकी टोटल वैकेंसी जो है वो बनती है चार सौ तिरानवे, ठीक है। तो उसके उसी से अगर डिपार्टमेंटल की बात करें तो एक सौ बावन बनती है और टोटल जो है यहाँ से बनती है सात सौ बहत्तर, ठीक है, सात सौ बहत्तर। तो देखिए ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है शायद इसमें जो है उनसे कुछ गड़बड़ हो गई होगी शायद यहाँ से, क्योंकि जीरो वैकेंसी तो किसी भी हालत में नहीं हो सकती एस सी एस टी को, क्योंकि यहाँ से जो टोटल वैकेंसी है वो है एक हज़ार बहत्तर, ठीक है। तो चलिए इसका देखिए हम आपको दोबारा कंफर्म करवा के बताएंगे, क्योंकि ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इसीलिए जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वही आपको इस वीडियो में प्रोवाइड की गई है। तो देखिए आगे देखिए उसके बाद जो है रिक्रूटमेंट डेट, देखिए देखिए इसका जो रिक्रूटमेंट डेट्स है, इंपॉर्टेंट डेट है, फर्स्ट जो फेज़ है इसका जो रिटन टेस्ट है वो कब होगा इसका, वो होगा रिटन टेस्ट होगा इसमें सबसे पहले, तो वो होगा अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को। अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को ओ एम आर बेस पर यह टेस्ट होगा। और जो इसके आंसर की है वो भी जो है जो BSF की ऑफिशियल साइट है उस पर आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो देखिए उसके बाद सेकंड फेज़ जो होगा, देखिए जो पीईटी या डॉक्यूमेंटेशन है वो आपका रिटन एग्ज़ाम के बाद होगा, यानी जो रिटन एग्ज़ाम है उससे बाद होगा। तो यानी आप यहाँ से देख सकते हैं कि रिटन एग्ज़ाम जो है वो पहले होगा और उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन होगी। देखिए आपको यहाँ से प्रॉपर जो है डिटेल्स डेट दी गई है कब आपका जो है डॉक्यूमेंटेशन होगा। तो डॉक्यूमेंटेशन होगा नौ अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से, और जो डिस्क्रिप्टिव रिटन टेस्ट है वो होगा चौबीस नवंबर दो हज़ार उन्नीस को। और जो थर्ड फेज़ है यानी लास्ट फेज़ है, जो फाइनल मेडिकल एग्जामिनेशन होगा वो होगा तीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस से। तो ये थी देखिए फाइनल जो एट हमें जो प्रॉपर एक से लेकर जितनी भी डेट्स या आपके रिटर्न एग्जामिनेशन से लेकर जो फाइनल एग्जामिनेशन है मेडिकल एग्जामिनेशन, उस सबसे लेकर जो है लास्ट तक ये जहाँ पे आपको डेट प्रोवाइड की गई है। तो देखिए जो फाइनल जो उसके बाद होगा फाइनल रिज़ल्ट होगा वो अलग-अलग मेरिट के हिसाब से बनेगा, ठीक है। तो देखिए अगर आप यहाँ से रेडियो ऑपरेटर की बात करें तो वो होगा देखिए जो आपने डिस्क्रिप्टिव टेस्ट में जो मार्क्स थे आपके और डिक्टेशन टेस्ट में जो आपके मार्क्स हैं उसके हिसाब से जो आपके रेडियो ऑपरेटर की मेरिट बनेगी, ठीक है, रेडियो ऑपरेटर की मेरिट बनेगी। और उसके के साथ अगर रेडियो मैकेनिक की बात करें तो वो बनेगी जो डिस्क्रिप्टिव टेस्ट है जो 200 मार्क्स का आपका होगा, तो उसमें जो इतने आपकी मेरिट जो होगी जिस जिस हिसाब से उसमें मेरिट बनेगी तो वही आपकी वहाँ से जो है फाइनल कट ऑफ रहेगी, वही आपके जो लास्ट फाइनल मेरिट होगी, ठीक है। तो <clears throat> देखिए उसके बाद बात करते हैं यहाँ से कि candidate who score more marks in total. तो देखिए जिसके ये तो आपको पता ही है जो जिसके ज़्यादा मार्क्स होंगे वो डेफिनेटली सिलेक्टेड होगा।
देखिए स्क्रीनिंग टेस्ट जो ओ एम आर बेस्ड होगा और उसके बाद देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन ये। <clears throat> उसके बाद देखिए आगे बात करते हैं एलिजिबल कंडीशन की, एलिजिबिलिटी जो कंडीशन है, क्वालिफिकेशन क्या है। तो देखिए आगे जो है academic qualification for H C radio operator यानी हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर की है। तो <clears throat> यहाँ से आप देख सकते हैं कि यहाँ से जो है आपकी जो मैट्रिकुलेशन है और उसके साथ साथ दो साल का आपका इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट यानी आई आई टी आई का जो रेडियो एंड टेलीविज़न का या इलेक्ट्रॉनिक का किसी भी ट्रेड से आपका जो होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद एक और है, अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो आपका देखिए पी सी एम यानी फिज़िक्स केमिस्ट्री मैथ में आपके जो हैं <clears throat> और यहाँ से कोई भी डिग्री भी हो सकती है, तो आपके मिनिमम जो मार्क्स हैं वो सिक्सटी परसेंट होने चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो तो देखिए ये था इसके लिए रेडियो ऑपरेटर के लिए। तो देखिए आपको हमने पूरा सटीक तरीके से बताया कि रेडियो ऑपरेटर के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, अगर आप टेंथ के बेस पर करना चाहते हो तो आपको साथ साथ जो है आपका आईटीआई के लिए भी फॉर्म आपका होना चाहिए, जो कि दो साल का किसी भी ट्रेड ट्रेड आपको दिए गए हैं, electronic computer operator, programming assistant और डाटा जो भी है यहाँ से आपको होना चाहिए। और अगर आप ट्वेल्थ बेस पे करना चाहते हैं तो आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ के जो हैं कम से कम जो हैं सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। तो देखिए उसके बाद बात करते हैं यहाँ से हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक की। तो देखिए यहाँ से जो उनका होगा रेडियो मैकेनिक का होगा तो मैट्रिकुलेशन सेम जो है, अगर आप टेंथ बेस पे अप्लाई करते हैं तो उससे जो है आपका आईटीआई जो ट्रेन का आपका जो है फॉर्म होगा वो भी साथ में इसके ज़रूरी है। और आप यहाँ से देख सकते हैं फिटर, टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम जो भी है आपकी, जो भी आपका ट्रेड है, अगर आपकी योग्यता इसके अनुसार है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और सेम दूसरी तरफ है, अगर आप ट्वेल्थ बेस पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके जो सेम प्रोसेस है, मिनिमम जो मार्क्स होने चाहिए वो सिक्सटी परसेंट होने चाहिए और पीसीएम से होने चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद बात करते हैं, देखिए जो एज है, एज लिमिट जो सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा, एज लिमिट क्या है, तो एज लिमिट देखिए अठारह से लेकर पच्चीस साल, ठीक है, और पच्चीस साल है यहाँ से। और उसके बाद देखिए आगे बात करते हैं, देखिए और ये ये जनरल के लिए है। उसके बाद अगर ओबीसी की बात करें अठारह से अट्ठाईस है, और एसटी की बात करें, अगर एससी एसटी की बात करें वो है अठारह से तीस साल। तो ये देखिए एज लिमिट ये है, अगर आपकी एज इस अनुसार है तो आप अप्लाई कीजिए, और अगर आपकी योग्यता भी है तो इस जो है अप्लाई कीजिएगा। तो देखिए उसके बाद है जो एज लिमिट है, गवर्नमेंट एम्प्लॉई जो हैं उनके लिए यहाँ से जो जो डिपार्टमेंटल वैकेंसी है जो उसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उनके लिए जो एज लिमिट यहाँ से रहेगी तो वो रहेगी जनरल के लिए फोर्टी और ओबीसी के लिए फोर्टी थ्री और एससी एसटी के लिए फोर्टी फाइव, ठीक है। तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं। चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं, देखिए नेक्स्ट है आगे आपको ये देखिए यहाँ से आप देख सकते हैं एक्स सर्विस मैन के लिए, एक्स सर्विस मैन के लिए ये क्या क्या जो है यहाँ पे जो प्रोसेस है आप यहाँ से देख सकते हैं, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, आप यहाँ से देख सकते हैं। और देखिए और फ्रेंड्स यहाँ से जो आपका फिज़िकल स्टैंडर्ड है, फिज़िकल स्टैंडर्ड जो है आपका कैसा रहेगा कि फिज़िकल स्टैंडर्ड आप जो पीईटी होगी, पीएसटी होगा, उसमें क्या रहेगा। तो देखिए आपकी जो हाइट है, आपकी जो हाइट है वो एक सौ वन सिक्सटी एट सेंटीमीटर और जो फीमेल के लिए है वो वन फिफ्टी सेवन है। और देखिए चेस्ट जो है यहाँ से 80 सेंटीमीटर है मेल्स के लिए। और उसके बाद वेट की बात करें और हाइट और उसके हिसाब से आपका वेट होना चाहिए हाइट के हिसाब से। तो देखिए उसके बाद जो अलग है, जैसे कुमायूं, जो भी नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर, लेह, उनके लिए यहाँ से आप देख सकते हैं आपका रीज़न जो है अगर आपका है तो उनको स्पेशल जो है इसमें जो है हाइट के लिए छूट दे रखी है, उनको लिए 165 है और फीमेल्स के लिए 162.5 सेंटीमीटर है। और देखिए बात करें the minimum standard for elites of measurement chest 80 centimetre. देखिए और अगर आप यहाँ से संबंधित रखते हैं, हिमाचल जैसे हो गया, डोगरा हो गया, मराठास हो गया, जितने भी हैं, अगर आप इन जो ऊपर कैटेगरी मेंशन की गई हैं, अगर आप इन रीजन में से हैं तो आपको जो है चेस्ट में भी रिलैक्सेशन दिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए ये था P S T. P S T कैसा रहेगा, तो पी एस टी में आपको देखिए देख लिया है। और देखिए उसके बाद यहाँ से आपका मेडिकल जो स्टैंडर्ड है वो भी आप देख सकते हैं। देखिए उसके बाद ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन है, उनके लिए भी देखिए यहाँ पे प्रोसेस दिया गया है कि ई डब्ल्यू एस वाले जो हैं उनको भी इसमें जो है रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे कुछ कंडीशन दी गई है, अगर आप ई डब्ल्यू एस से अप्लाई करना चाहते हैं तो क्या-क्या कंडीशन है, अगर उससे आपकी जो है लैंड का और जो भी है घर सब कुछ जो है आपका इसमें मेंशन किया गया है, इससे तभी आप इन जो है इसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, और ये जो इसमें जो कुछ भी इम्पोर्टेंट होगा तो वो हम बताएंगे। देखिए उसके बाद बात करते हैं देखिए मेथड ऑफ सिलेक्शन की, इसमें कैसे कैसे देखिए क्या क्या होगा। तो देखिए सिलेक्शन कैसे होगी, इसमें रिटन एग्जामिनेशन है जो वो कैसे होगा और ओ एम आर बेस्ड होगा। देखिए फिजिक्स 40 मार्क्स, मैथमेटिक्स 20, केमिस्ट्री और जी के, देखिए इस प्रकार से होगा। और टोटल मार्क्स जो होंगे वो होंगे 200। ठीक है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं नेगेटिव मार्किंग भी है इसमें। ठीक है, तो नेगेटिव मार्किंग भी है for every multiple choice question of 2 marks, जो 0.50 marks will be deducted for every wrong answer. ठीक है, तो इसमें जो है नेगेटिव मार्किंग भी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि द जो question paper O M R based है उसमें जो क्वालिफाइंग मार्क्स है जनरल के लिए वो है डायरेक्ट एंट्री के 38% और एस सी एस टी के लिए 33%। ठीक है, तो फ्रेंड्स यही थे जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो चीज़ें थी यहाँ से वो थी। और देखिए उसके बाद सेकंड फेज़ है, उसमें जो आपकी रनिंग है, इसमें देखिए जो रनिंग है आपकी कितनी कितनी रनिंग रहेगी, हाइट चेस्ट आपको पता है ये पीएसटी था वो आपको ऊपर बताया कि कितने है। उसके बाद जो देखिए मेल्स के लिए रनिंग रहेगा वो पॉइंट सिक्स किलोमीटर इन सोलह सौ मीटर रहेगा सिक्स पॉइंट फाइव मिनट्स में, छः मिनट पचास सेकेंड में। और उसके बाद बात करें 800 मीटर रहेगा जो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए। और लॉन्ग जंप जो है वो है थ्री पॉइंट सिक्स फाइव मीटर, ठीक है। और हाई जंप जो है वन पॉइंट टू। और इसी प्रकार से जो देखिए यहाँ से ये जो है थ्री फीट हाई जंप रहेगा और नौ फीट जो है हाई जंप लॉन्ग जंप रहेगा फीमेल्स कैंडिडेट के लिए, ठीक है। तो तीन से ज़्यादा अटैम्प्ट नहीं मिलेंगे। और जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है इसमें क्या क्या आपको चाहिए तो आप यहाँ से देख सकते हैं। आईटीआई डिप्लोमा सर्टिफिकेट, जो भी एज आप रिलैक्सेशन चाहते हैं, जो भी आप रिजर्वेशन या फिर अदर जो का सब कैटेगरी है उसके जो डॉक्यूमेंट है वो भी आपको साथ में ज़रूरी है। तो देखिए ये जो थे पूरा जो था डिस्क्रिप्टिव टेस्ट जो भी था आपको इसमें वीडियो में हमने प्रोवाइड किया और और डिटेल में हम आपको इसके लिए लेकर आएंगे ताकि जो है आपकी जो जितने भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो सकें। और क्या-क्या इसमें जो है देखिए आगे क्वेश्चन होगा, किस प्रकार का सिलेबस होगा, प्रीवियस ईयर का क्या क्वेश्चन होगा, सभी आपको इस वीडियो में अगली वीडियो में प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आपको और जो है इसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन या फिर इसकी कट ऑफ सब कुछ कुछ भी आपको जो है चाहिए तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसे ही है जो लेटेस्ट अपडेट लेकर आते रहते हैं। और इस वीडियो का आपको जो है इस नोटिफिकेशन का आपको थंबनेल जो है जो आपको Pdf है वो लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो आप वहां से और जो है इसका आसानी से इसको देख सकते हैं। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।